हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं और पिंकी मैम आप लोगों को बताने वाले हैं RRB JE के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स और साथ में RRB JE में क्या-क्या पूछा जा सकता है। लेकिन ये सब तो हम डिस्कस करेंगे, बट कहीं ना कहीं हमको ना पहले से थोड़ा सा कुछ आइडिया लग चुका है कि एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन कब तक आ सकता है, तो इसके बारे में ज़रा थोड़ा सा मैम डिस्कस कर लेते हैं।
बिल्कुल सर, कैलेंडर तो आ ही चुका है गाइस। कैलेंडर में बहुत सारी चीज़ें बता दी गई है, वैकेंसीज के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा एग्जाम है जो आप लोगों को छोड़ना तो बिल्कुल नहीं चाहिए, है ना सर?
Right ma'am,
तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मैं कहूँगी जितने भी स्टूडेंट्स AE JE exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो यहाँ पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देंगे, सारी चीज़ों के बारे में बताएंगे, कैलेंडर में क्या सिलेबस भी बताएंगे कि कौन कौन से टॉपिक से कौन से वेटेज कितने क्वेश्चन सॉरी कितने मार्क्स के जो है आपसे सब्जेक्ट वाइज पूछे जाएंगे क्वेश्चन।
राइट,
तो वो सारी चीज़ें सर एक एक करके डिस्कस करते हैं यहाँ पर।
बिल्कुल। तो मैम जैसा कि हम लोग जानते हैं कि RRB ने अपना पूरा का पूरा कैलेंडर रिलीज़ कर दिया है और ये दो तारीख को ही रिलीज़ हुआ था, दो फरवरी 2024 में। तो यहाँ पर जैसे कि हम जानते हैं एएलपी के लिए, टेक्नीशियंस के लिए, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज जहाँ पे हम ग्रेजुएट की बात करते हैं, या फिर non technical popular categories for under graduate, तो इन सभी के लिए इन्होंने बताया। लेकिन हम लोग जो आज चर्चा करने वाले हैं वो है JE की, यानी कि जूनियर इंजीनियर्स।
इंजीनियर्स
तो इन्होंने बताया है RRB ने कि आपके लिए जो नोटिफिकेशन आएगा वो मंथ मेंशन कर रखा है, that is what, July to September.
to सितंबर के बीच में आ जाएगा।
बिल्कुल, तो यहाँ पर स्पेसिफिक डेट नहीं दी है, ये टेंटेटिव आपका मंथ हो गया जहाँ पर आपका जुलाई से सितंबर के बीच में आपका नोटिफिकेशन आ चुका होगा, जहाँ पे हमें पता लग जाएगा कितनी वैकेंसीज हैं और साथ में यहाँ पर आप जब अप्लाई करेंगे तो कौन सी वो डेट रहेगी जब तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं।
बिल्कुल।
तो यहाँ पे वो पूरा का पूरा कैलेंडर प्रेजेंट है। तो एक बेसिक सा आइडिया देते हैं मैम, जिससे हम फिर RRB JE पे चल सकें।
बिल्कुल, तो RRB एएलपी का तो आप लोगों ने देखा ही होगा, इतनी वैकेंसीज थी जो कि बढ़ने वाली है, ठीक है। इसके अलावा RRB टेक्नीशियन 2024 के लिए आपको इतनी वैकेंसीज मिलती हैं, लेकिन RRB एनटीपीसी RRB JE वाला जो है ये टू बी नोटिफाइड लिखा हुआ है अभी, जो जुलाई से सितंबर के बीच में एक बार फिर से आप लोगों को इसकी जानकारी जो है वो हम देंगे। तो ये जुलाई से सितंबर के बीच में आएगा यहाँ पर, तब उसके बाद हम डिस्कस करेंगे।
तो नोटिफिकेशन के बारे में जैसे नोटिफिकेशन आता है हम लोग सबसे पहले होंगे जो आपको इसके बारे में बता रहे होंगे।
बिल्कुल
तो जैसे कि हमने डिस्कस किया था स्टार्टिंग में कि RRB JE में क्या-क्या पूछा जाता है और हम दोनों स्टेजेस की बात करेंगे। तो शुरुआत हम लोग कर लेते हैं RRB JE के एक बेसिक आइडिया से। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर वन के बारे में।
बिल्कुल, जैसा कि आप लोगों को पता होगा इसमें दो पेपर होने वाले, पेपर वन होगा, पेपर टू होगा। तो पेपर वन में कितने सब्जेक्ट्स और कितना वेटेज, कितनी नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ये यहाँ पर कैलेंडर में ही सारी चीज़ें जो है वो साथ में दी गई है। तो सर इनको बता देते हैं, यहाँ पर इस वाले पार्ट में जो पेपर वन रहेगा इसमें सिर्फ नॉन टेक का पार्ट रहेगा आपका, जिसमें मैथमेटिक्स होगा, रीजनिंग होगा, जनरल अवेयरनेस होगा, साइंस होगा। टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, ईच क्वेश्चन वन मार्क का होगा और 90 मिनट्स का ड्यूरेशन आपको यहाँ पर दिया गया है। साथ ही यहाँ पर वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग भी आपको देखने को मिलती है।
तो इंडिविजुअल एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं।
इसके बाद
जैसे मैथमेटिक्स है ना, इनको मिलेंगे thirty questions, right.
बिल्कुल
Apart from that अगर रीजनिंग की बात करें तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस हैं।
25
Then general awareness, जहाँ पे पिंकी मैम का पूरा का पूरा योगदान रहेगा आपको पंद्रह नंबर दिलवाने में। और फिर आ जाता है जनरल साइंस वाला पार्ट, थर्टी मार्क्स, राइट,
थर्टी मार्क्स, मतलब अगर आपने सिर्फ साइंस भी पढ़ लिया तो तीस नंबर साइंस के, और वो भी दीपमणि सर आपको पढ़ाएंगे तो एक क्वेश्चन भी आपका छूटने वाला है नहीं।
बिल्कुल
तो यहाँ पर नॉन टेक ही है, बहुत बड़ा रोल है नॉन टेक का, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को कवर करनी है। तो पेपर टू भी आप लोगों को बता देते हैं पेपर टू में क्या क्या रहने वाला है। तो इसमें आपको जनरल अवेयरनेस इसमें भी देखने को मिलेगा, यानी कि जो नॉन टेक का पार्ट है वो आपको part one, paper one and paper two दोनों में मिलता है।
राइट।
Physics and chemistry same, science जो इसमें फिफ्टी मार्क्स का साइंस भी रहेगा,
बट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, बच्चा सोच रहा होगा कि यहाँ पे साइंस पूरा होगा। देखो याद रखना कि जो सीबीटी टू होगा आपका, इसमें आपका बायो वाला पार्ट नहीं है, यहाँ पर स्पेसिफिकली मेंशन है physics and chemistry, right.
only exact physics and chemistry दिया जाए इसमें सिर्फ। Environment and pollution basic ten marks के क्वेश्चन ये रहेंगे, टेक्निकल एबिलिटी हंड्रेड
और एक राइट, तो यहाँ पर टेक्निकल अब जो भी आपकी पर्टिकुलर ब्रांच है उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आएंगे वो हंड्रेड हो गए। लेकिन एक important point to be noted and that is कि जैसे एसएससी JE में हमने देखा ना कंप्यूटर से एक क्वेश्चन आ गया, दो क्वेश्चन आ गए, लेकिन यहाँ पर आपको स्पेसिफिकली मेंशन है कि यहाँ पे आपके दस क्वेश्चंस आपके कंप्यूटर वाले पार्ट से आएंगे, यानी कंप्यूटर एप्लीकेशन बेसिक्स। तो ये छोटे से थोड़े थोड़े चेंजेस हैं जो कि एसएससी JE के कंपैरिजन में अगर हम RRB JE देखें तो यहाँ पे थोड़े से चेंजेस हैं।
एग्जैक्टली
जैसे सर एसएससी JE में हम लोगों को ना कहीं भी ये स्पेशली फिजिक्स केमिस्ट्री देखने को नहीं मिलती थी, यहाँ पर आपका बायो वाला पार्ट नहीं है, पहली चीज़। दूसरा, अगर मैं टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करूं तो थोड़ा सा वहाँ पे डिफरेंस है। जैसे कि वहाँ पर क्या होता था, हिस्ट्री, पॉलिटी, इन सभी पार्ट्स को देखते हैं तो पूरा कंबाइंड पार्ट आता था, राइट। यहाँ पे साइंस आपको अलग से देखने को मिल रही है और सीबीटी टू में सिर्फ और सिर्फ आपकी फिजिक्स और केमिस्ट्री वाला पार्ट हो गया। तो ये थोड़े से चेंजेस हैं जो हमको पता रहने चाहिए। और ये हो गया CBT one and CBT two के बारे में।
बिल्कुल। और गाइज ये पूरा जो सिलेबस है वो आप लोगों को अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पर ही करवाया जाएगा। आप लोगों को ना ही तो बुक्स की टेंशन लेनी है, कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या पेपर में आएगा, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। प्रॉपर गाइडेंस के साथ में अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पर आपको ज़ीरो से लेकर के और हाई लेवल तक की जो तैयारी है, यानी कि पेपर वन से लेकर पेपर टू तक की आपको पूरी जो तैयारी है वो यहीं पर करवाई जाएगी। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप लोगों को कैसे जुड़ना है तो वो एक बार इसे बता देते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको जाना है एप्लीकेशन पे। गूगल क्रोम पे जाने के बाद दोबारा से सर ओपन करके दिखा देते हैं स्टार्टिंग से इनको। सबसे पहले आपको गूगल क्रोम पे जाना है, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद जो भी फर्स्ट वाली वेबसाइट होगी उसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे सबसे ऊपर लिखा हुआ है ऑल कोर्सेज, यहाँ पर आपको जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपके सामने इस तरीके से सारे जो कोर्सेज हैं वो ओपन हो गए हैं, लेकिन आपको ढूंढना है ए जे का सेक्शन जो यहाँ पर मिलेगा। इसके बाद आपको देखना है आपकी ब्रांच क्या है। तो सबसे पहले आपको ब्रांच यहाँ से सेलेक्ट करनी है, जैसे कि सिविल, मैकेनिकल, कौन सी ब्रांच से है। मान लीजिए कि मैंने सिविल को सेलेक्ट किया और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको ढूंढना है एग्जाम। तो RRB का एग्ज़ाम यहाँ पर आपको मिलता है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर आपको लेना कौन सा बैच है, तो यहाँ पर आरंभ 2.0 है, RRB JE के लिए फाउंडेशन बैच रहेगा गाइस। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ये फाउंडेशन बैच रहेगा। फाउंडेशन बैच में चीज़ें एकदम डिटेल में आप लोगों को कराई जाती हैं, जिनको बिल्कुल बेसिक नहीं आता है उनके लिए फाउंडेशन बैच होते हैं। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सारे बैच के फीचर्स दिए हुए हैं कि आपको यहाँ पर क्या-क्या मिलने वाला है। आपको पीडीएफ, नोट्स, आर्टिकल सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर दी जाएंगी। तो ये देखो ओवरव्यू, स्टडी प्लान भी आप लोगों को यहाँ पर मेंशन है। स्टडी प्लान भी यहाँ पर दिया गया है, उसके सारे फीचर्स की स्टडी प्लान में आपको क्या-क्या मिलने वाला है, सारे टॉपिक्स कौन से कवर किए जाएंगे। ये देखो एग्जाम पैटर्न हो गया सीबीटी 1 का, सीबीटी 2 का। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दी गई हैं ताकि आप लोग देख सकें। और उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद बाय नाउ पे जाना है। जैसे ही आप बाय नाउ पे जाते हैं तो आपको इस तरीके से एक कूपन कोड मांगा जाएगा जो कि एक डिस्काउंट कोड होता है, जिससे कि आपको 78% का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप एप्लीकेशन से लेते हैं।
बट अभी मैम एक और चीज़ है, बसंत पंचमी और साथ में ना ये फेब वाला मंथ भी है, राइट।
एग्जैक्टली,
तो यहाँ पे बसंत पंचमी के अवसर पर आपको एक तो डबल वैलिडिटी मिलेगी, यानी कि जो बारह महीने दिख रहा है ना यहाँ पर ट्वेल्व मंथ्स, ये शाम को छः बजे से ही आपको ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व यानी कि दो साल के लिए आपको ये बैच मिल जाएगा। साथ में जो डिस्काउंट है ना वो भी मैक्सिमम हो जाएगा, जैसे मैंने बोला ना सेवेंटी एट, आप देखेंगे शाम को छः बजे के बाद ना ये और ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिल जाने वाला है। साथ में ऐप से जाओगे तो एक परसेंट और एक्स्ट्रा।
बिल्कुल। तो ये उन्हीं को मिलेगा जो आज ही इस बैच को परचेज करते हैं, जो आज ही एनरोल करेंगे, ये उनके लिए रहेगा। और आपको डिस्काउंट कोड भी यहाँ पर बता देते हैं, तो सर आप कोड अपना बता दीजिए पहले।
यहाँ पे आप दो में से कोई सा भी कोड लगा सकते हैं, जैसे कि Y seven, just a second, Y seven two three, तो आप यहाँ तो वाई सेवन टू थ्री लगा दीजिए। जैसे आप अप्लाई करेंगे आपको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट।
2207 रुपये में आपको टेक्निकल, नॉन टेक्निकल सारे subjects, paper 1 and paper 2, आपको हर एक चीज़ जो है वो यहाँ पे कवर कराई जाएगी। ठीक है,
मैम यहाँ पर आप दोनों ही कोड्स बता दीजिएगा।
हाँ, आप दूसरा भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं वाई फाइव सेवन नाइन। आप इन दोनों में से कोई भी कोड यूज़ कर सकते हैं, दोनों पे आपको सेम डिस्काउंट मिलने वाला है। ओके, तो उम्मीद करते हैं गाइस कि ये जानकारी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। इसके अलावा किसी का कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में भी हमसे पूछ सकते हैं।
बिल्कुल। तो।
और हमारी तरफ से आप सभी को all the very best. Bye bye.